नमस्कार, आप सभी का स्वागत है india khabar live में। मैं हूं अनूप पांडे। मास्टर रौनक नागरानी की तेरहवीं पुण्यतिथि पर विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन। जी हां, रक्त अर्पण सेवा संस्थान मुरार के द्वारा रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें रक्तदान महादान रक्त कोष चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर की मेडिकल टीम मौजूद रही। रक्तदान शिविर में किरण नागरानी ने एक सौ तेरहवीं बार रक्तदान कर लोगों को प्रेरित किया। वहीं प्रथम बार युवा पुरेन्द्र ने रक्तदान कर कहा, रक्तदान करें, अच्छा लगता है। ग्वालियर खबर लाइव की टीम ने रक्त अर्पण सेवा संस्थान के सदस्यों से की विशेष बातचीत। प्रस्तुत है ग्वालियर से आशीष पांडे की एक लाइव रिपोर्ट।
ग्वालियर खबर लाइव के दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है और अभी हम पहुंचे हुए हैं एक रक्तदान शिविर का आयोजन सूर्यनगर में किया जा रहा है। आइए इसके बारे में जानते हैं कि क्या उद्देश्य है और किस लिए ये रक्तदान का शिविर का आयोजन किया जा रहा है। जी बहन जी, अपना नाम बताइए और थोड़ा सा इस कार्यक्रम के बारे में आप हमें बताएं।
मेरा नाम श्रीमती किरण नागरानी है। ये मेरा बेटा थैलेसीमिया पेशेंट था, उसका दर्द मुझे पता था, तो इसीलिए ये उसकी तेरहवीं पुण्यतिथि पर हर साल हम उसकी पुण्यतिथि पर ये ब्लड डोनेशन कैंप लगाते हैं। आज हमने तेरहवीं पुण्यतिथि पर ये ब्लड पर ये ब्लड डोनेशन कैंप लगाया है कि किसी को भी ब्लड की प्रॉब्लम नहीं आए और ब्लड डोनेट करके देखते हैं तो हमें बहुत संतुष्टि मिलती है।
तो ये जो ब्लड डोनेशन कैंप का आप आयोजन करते हैं, क्या इसमें आपको समाज का और लोगों का सहयोग मिलता है?
बिल्कुल मिलता है, हम लोगों को जनता का भी सहयोग मिलता है, हमारे संस्था के जो अध्यक्ष वगैरह हैं उनको भी पूरा सपोर्ट मिलता है, जेएच का भी पूरा सहयोग होता है, सबका सहयोग
जी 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 मतलब अस्पताल प्रबंधन का भी आपको पूरा सहयोग मिल रहा है और समाज के सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं।
बिल्कुल मिलता है, मिलता है। हाँ बिल्कुल हिस्सा लेते। आज हमारी सिंधी समाज लश्कर की द्वारा से हम लोगों को सैनिटाइजर मशीन जो पैर से दबा के यूज़ की जाती है वो दान करी है कि जहाँ भी आप कैंप लगाते हैं तो ये वाली मशीन ज़रूर यूज़ कीजिए।
जी जी जी
और मास्क भी दिए हैं काफ़ी उन लोगों ने।
जी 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 आपका नाम बताएं और थोड़ा सा।
मैं आज अपनी इस लाइफ में एक सौ तेरहवीं बार ब्लड डोनेट किया है मैंने, एक सौ तेरहवीं बार डोनेट किया है।
एक सौ तेरहवीं बार। तो ग्वालियर के जो भी दर्शक इस समय हमें देख रहे हैं उन सभी के लिए एक प्रेरणा है कि एक महिला होते हुए भी देखिए किस तरह से सबसे आगे आके है समाज सेवा का कार्य कर रही हैं। निश्चित रूप से हमें आपसे प्रेरणा लेने की आवश्यकता है और ब्लड डोनेशन का जो भी हमारे यहाँ ग्वालियर में शिविर आयोजित होते हैं उसमें हम सभी को बढ़ चढ़ के भाग लेना चाहिए, जिससे हम दूसरों की ज़िंदगी को बचाने में अपना अहम योगदान दे सकें।
मेरा नाम कृष्णा शर्मा है, मैं सूर्यनगर में रहती हूँ। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि अगर मेरे ब्लड देने से किसी की जान बच जाती है तो मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है।
जी चलिए, बहुत अच्छा। आपका नाम बताइए और क्या सहयोग कर रहे हैं आप इधर?
मेरा नाम पूजा देवानी है, मैं सूर्यनगर में रहती हूँ। मैं पहली बार ब्लड दे रही हूँ,
अच्छा, आप भी ब्लड दे रही हैं, फर्स्ट टाइम ब्लड दे रही हैं, तो क्या किसी तरह के क्वेश्चंस या प्रश्न आपके मन में अभी उत्पन्न हो रहे हैं कि ब्लड डोनेशन को लेके?
फर्स्ट टाइम ब्लड दे रही हूँ। नहीं, मुझे पहली बार देके बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, Okay okay.
ये पूरा कपल दे रहे हैं।
Gwalior खबर लाइव के दर्शकों को मैं बताना चाहूँगा कि अभी ये जो रक्त रक्त शिविर यहाँ पर आयोजित किया जा रहा है, यहाँ हम डॉक्टर साहब से बात करना चाहेंगे और जानना चाहेंगे कि जो भी व्यक्ति ब्लड करना ब्लड डोनेशन करने की इच्छा रखते हैं उसके लिए क्या कोई क्राइटेरिया निश्चित किया गया है या कुछ प्रिकॉशंस हमें रखना होते हैं, उसके विषय में आप बताएंगे। जी, आपका परिचय डॉक्टर साहब।
मैं डॉक्टर रवि भगत हूँ, मैं ब्लड बैंक में पदस्थ हूँ इस वक्त। समस्याएं आ रही हैं लोगों को, वो डरते हैं घबराने से, ब्लड देने से कि हमें हम दें कि ना दें, देंगे तो क्या होगा, ऐसा नहीं होगा, वैसे नहीं होगा।
जी जी हाँ, कई तरह की भ्रांतियाँ लोगों को रहती हैं।
इसीलिए कुछ हाँ जी जी इसीलिए रक्त कोष ने कुछ क्राइटेरिया बना रखा है ब्लड देने का। जैसे सबसे पहले उम्र का है, अठारह साल के ऊपर के व्यक्ति वोट जैसे वोट दे सकते हैं वैसे ब्लड भी आराम से दे सकते हैं।
जी। ओके जी।
और ये अभी पैंसठ तक कर दिया गया, पैंसठ साल तक के अगर आपको कोई ऐसी गंभीर बीमारी नहीं है तो आप रक्तदान कर सकते हैं।
जी जी
इसमें सबसे पहला है कि वजन का है, इसमें वजन हमें हमारा पचास किलो के ऊपर होना चाहिए, सबसे पहला ये कंडीशन है।
जी। ओके,
उसके बाद हीमोग्लोबिन एक तत्व होता है रक्त में, वो हमारा बारह पॉइंट पाँच बारह दशमलव पाँच परसेंट होना चाहिए, नहीं तो उसमें आप दे भी देंगे तो मरीज को कोई फ़ायदा नहीं होगा।
कोई बेनिफिट नहीं होगा। ठीक।
बिल्कुल, इसीलिए हमें ये सब स्क्रीनिंग करनी पड़ती है जिससे हम स्वस्थ डोनर है ना अर्जित कर सकें।
जी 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 जी।
और इसमें लोगों को है जैसे डायबिटीज़ का है कन्फ्यूज़न है, तो डायबिटिक इंसान वैसे अगर उसकी कंट्रोल में शुगर है और या इंसुलिन ले रहा है, कंट्रोल में शुगर नहीं है या इंसुलिन ले रहा है तो उसका हम नहीं ले पाएंगे।
हम्म हम्म। जी जी। अच्छा अच्छा।
और या कोई भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है तो हम अवॉइड ही करेंगे, नहीं लेंगे, कोशिश करेंगे कि ना लें।
जी जी। अच्छा।
अगर एक सर्टेन लिमिट के अंदर है तो ठीक है।
हम्म हम्म। ओके।
और कोई सर्जरी हुई अगर उसकी हुई है विगत छः महीने में या कोई बड़ी और बड़ी हुई है साल भर में, तो हम उसका नहीं लेंगे।
हम्म हम्म। ओके।
ऐसी बहुत सारे क्राइटेरिया हैं, जैसे कोई बीमारियां हैं जैसे हेपेटाइटिस है, मलेरिया है, ये सब आपको विगत अगर छः महीने या कुछ में हुआ है तो हम नहीं लेंगे।
हम्म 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 हम्म।
और अगर आपने अल्कोहल ली है, है ना, ये तो नॉर्मल पर्सन में आ जाते हैं, तो वो कम से कम तीन दिन पहले नहीं लेगा।
ओके। हम्म हम्म। जी जी। Okay okay.
कुछ लोग चौबीस घंटे भी बोलते हैं, लेकिन हम तीन दिन मानते हैं। और कोई बेसिक दवाइयाँ हैं, एस्पिरिन, वो भी हम चाहेंगे कि लोग ना लें, या लें तो हमें बता दें, कोई अगर इमरजेंसी है तो हम देखेंगे, बट ऐसे क्राइटेरिया बनाया गया है, क्योंकि वो रक्त जब मरीजों में जाता है तो अलग तरीके से वो काम करता है, इनकी वजह से उसमें फ़र्क पड़ता है।
जी जी। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। मतलब जी जी हम्म हम्म
हम हमारा मकसद तो पवित्र है, लेकिन अगर हमने डोनर सिलेक्शन अच्छा नहीं किया है तो मरीज को दिक्कत जा सकती है।
जी जी
इसके लिए ये बहुत कड़ाई से स्क्रीनिंग की जाती है, जो कि बहुत ज़रूरी है।
अच्छा अच्छा। डॉक्टर साहब, हम जानना चाहेंगे क्या जो लोग ब्लड डोनेट करते हैं क्या उसके कोई मतलब लाभ भी उन डोनर्स को होते हैं?
हाँ जी हाँ,
लाभ इन the sense of मतलब फिजिकल हेल्थ में कोई इम्प्रूवमेंट होता हो?
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ, बिल्कुल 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 लाभ होता है। शरीर में जो बोन मैरो होता है, जहाँ खून बनता है, वो फिर तेज़ी से खून बनाने का उसमें गुण आ जाता है।
अच्छा अच्छा।
अचानक से ब्लड कम होता है तो बोन मैरो जो होती है, मज्जा हमारा होता है, वो अचानक से मतलब उसकी गति बढ़ जाती है, उसके कार्य करने की क्षमता और बढ़ जाती है, तो मरीज को काफ़ी फ़ायदा होता है।
जी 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 जी
और जैसा कि हमने बुक में पढ़ा है, तुमने बताया ही होगा, तीन महीने में वो ब्लड ऑलरेडी रिप्लेनिश हो जाता है।
जी कर सकते हैं। ओके ओके अच्छा अच्छा,
कई देशों में दो महीने भी है, लेकिन हमारे देश में तीन महीने। तो सभी को ब्लड डोनेट करना चाहिए, यही आग्रह है।
ठीक है। तो डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारी भ्रांतियों को दूर किया और हम चाहेंगे कि इसी तरह से आप सभी को प्रेरणा देते रहें।
बिल्कुल। ये आपका भी धन्यवाद, ऐसा कैंप आपने ऑर्गेनाइज करवाया।
और <laughs> जी thank you thank you. तो अभी हम ग्वालियर के सभी दर्शकों को बताना चाहेंगे कि अभी हमारे साथ रक्त अर्पण सेवा संस्था मुरार के जो फाउंडर मेमन मेंबर्स हैं वो भी उपस्थित हैं। आइए उनका भी हम जो है थोड़ा सा वाइट लेते हैं। जी, अपना आप परिचय दें और ये मिशन के बारे में थोड़ा सा आप समझाइए हमें।
मेरा नाम हरीश सरानी है। हम रक्त अर्पण सेवा समिति पिछले दो साल से चला रहे हैं और इस साल हमने करीब आठ कैंप ब्लड डोनेशन कैंप लगा चुके हैं और करीब पाँच सौ यूनिट रक्तदान करवा चुके हैं और कर चुके हैं।
जी।
खासकर हम थैलेसीमिया बच्चों के लिए रक्त उपलब्ध कराने में ज़्यादा वो इच्छुक रहते हैं क्योंकि दो सौ बीस बच्चे हैं हमारे ग्वालियर में जिनको हर पंद्रह दिन में ब्लड चढ़ता है।
अच्छा अच्छा,
दो सौ बीस बच्चे हैं, हर पंद्रह दिन में ब्लड चढ़ता है, जिससे उनकी रिक्वायरमेंट उनकी पूरी हो जाती है। तो खासकर हम कोशिश ये करते हैं कि उन बच्चों को समय पे ब्लड मिल जाए।
ये बहुत ही सुंदर कार्य आप कर रहे हैं और किसी भी व्यक्ति को अगर रक्त की आवश्यकता है, खासकर मतलब जैसे आपकी आपने बताया थैलीसीमिया से जो पीड़ित हैं, तो यदि उनकी रिक्वायरमेंट होती है तो वो आपसे संपर्क कर सकते हैं।
हाँ, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है जिसमें करीब हम डेली दो से तीन लोगों तक रक्त डेली पहुंचाने में मदद करते हैं।
जी
कभी पाँच हो जाते हैं, कभी एक हो जाता है, लेकिन डेली हम लोगों के पास डेली चार पाँच फ़ोन जरूर आते हैं। तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है जिसमें दो सौ पच्चीस मेंबर एट प्रेजेंट हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं।
जी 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 क्या आपका नंबर जान सकते हैं हमारे दर्शक
हाँ, हमारा मेरा नंबर है seven nine eight seven seven double two one five seven.
और एड्रेस?
एड्रेस हमारा मेरा घर है अपना मामा बाज़ार में, लश्कर ग्वालियर।
अच्छा अच्छा, ठीक, बहुत अच्छा।
लेकिन हमारा सब जो भी काम सब फ़ोन पे ही होता है, व्हाट्सएप के जरिए, फ़ोन पे, हाँ व्हाट्सएप पे संपर्क।
अच्छा अच्छा, तो व्हाट्सएप पे लोग संपर्क कर सकते हैं। अभी वैसे भी क्योंकि कोविड नाइन्टीन का पीरियड चल रहा है तो थोड़ा सा संपर्क रखने में हमें सुरक्षा भी रखनी है।
हाँ।
जी, आपका परिचय और थोड़ा सा विस्तार बताएं आप ये अपने।
मेरा नाम धीरज जसेजा है। मैं भी रक्त अर्पण सेवा समिति से शुरू से जुड़ा हुआ हूँ।
जी
इसमें बस हमारी कोशिश यही रहती है कि किसी भी व्यक्ति को अगर रक्त की ज़रूरत है तो उसे परेशान ना होना पड़े, यही हमारा सबसे प्रमुख उद्देश्य रहता है।
जी जी।
तो ग्वालियर खबर लाइव के दर्शक अभी देख सकते हैं कि किस तरह से हमारे युवा भी, ग्वालियर के जो युवा हैं वह इस तरह के पुनीत कार्य में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और भी सभी लोगों को इनसे प्रेरणा लेने की आवश्यकता है। जी, आपका नाम जानना चाहेंगे और थोड़ा सा आप बताएं, फर्स्ट जैसे कि हमें पता पड़ा है कि आप फर्स्ट टाइम ब्लड डोनेट कर रहे हैं।
My name is Punendra Singh Jadav और मैं फर्स्ट टाइम जो ब्लड डोनेट कर रहा हूँ।
जी।
तो बहुत ही पहले तो बहुत ही डर लग रहा था, लेकिन इसमें कोई दिक्कत नहीं है देने में, और देने से अच्छा रहता है, खून की हीमोग्लोबिन वगैरह और सही लगता है।
अच्छा। जी जी। हाँ हाँ, तो अभी डर तो नहीं लग रहा है?
नहीं, डर बिल्कुल भी नहीं लग रहा, पहली बार दे रहा हूँ।
तो हमारे ग्वालियर के युवाओं को क्या मैसेज देंगे आप?
यही कि खून देने से कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी की जान बच सकती है खून देने से, और अच्छा रहता है खून देना किसी के लिए, और बॉडी के लिए भी अच्छा रहता है खून हर साल देने के लिए, जिससे अच्छा लगता है।
हाँ हाँ। जी जी।
ब्लड डोनेट करके देखो, अच्छा लगता है अंदर से खाली।
देखिए, ये हमारे ब्लड डोनेशन कैंप में आप आए हुए थे और देखिए फर्स्ट टाइम आपने ब्लड डोनेट किया है और जो डर था वो अभी लगभग आपका डर ख़त्म हो गया है।
हाँ जी, मेरा।
<laughs> चलिए, बहुत बहुत thanks. जी भाई साहब, आपका परिचय जानना चाहेंगे और ये जो कार्यक्रम यहाँ चल रहा है उसके विषय में आपके क्या विचार हैं?
जी, मेरा नाम जितेंद्र सिंह तोमर और विष्णु तोमर। ये जो कार्यक्रम चल रहा है ब्लड डोनेशन का, ये बहुत ही अच्छा है। हर व्यक्ति को साल में एक बार तो डोनेशन करना ही चाहिए। इससे शरीर भी स्वस्थ रहता है, खून भी पतला रहता है और अपना ब्लड अगर अपने एक बोतल से किसी की जान बचती है तो इससे बड़ा परोपकार क्या होता है।
जी जी। तो सभी ग्वालियर के लोगों को आप इस तरह की प्रेरणा दे रहे हैं।
मैं सभी युवाओं और भाइयों को बोलना चाहूँगा कि हर साल एक एक डोनेशन करना चाहिए सब।
चलिए, बहुत thanks.